हेलो एब्रिवन, वेल्कम टू माँ यूटूब चैनल, आज महीले कमन इंट्रांस इग्जामिनेशन 2023 जुन बर्खरे सक्या चा त्यस्मा फिजिक्स मा सोदेका मेमरी बेस्ट क्वेशिन अरू लेरा आएकुशुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु ुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु scattering interference एसको answer की होंच दा बनात एसको सही answer की होंच आमरो diffraction होंच अप आयरता आमरो diffraction कुन condition मा होंच धाश diffraction तेती बेला होंच जुन बेला width of slit width of slit is nearly equal to the wavelength of light रा आमरो wavelength of light ले आमले lambda ले पनी indicate करना सक्षम इसको यो condition मा आमरो की होंच दा diffraction occurs अब आमिले माकुराको यो जालो मा एरियम बने एरता यो माकुराको thin thread अरो होंच नी जालो मा वैब मा अब यो thin thread ले के बनाऊच आमरो के बनाऊच दा आमरो fine slit अरो बनाऊच एकदमे शान प्वाल अरो बनाऊच अरो त्यो प्वाल को width कती होंच दा that is nearly equal to the wavelength of light okay so त्यो condition मा आमरो क्यो होने बो diffraction होने बो diffraction बनाऊच गयो bending of light at the corner of the slit so diffraction बहो बने आमरो क्यो होनच दा आमरो spider को wave कोस्तो देखिंच signing देखिंच okay signing देखिंच so एसको correct answer आमरो क्यो होनच दा diffraction होनच okay अब आम equation नम्मा 2 solve गरने शूं एसमा क्यो वन्याच वन्दाखिरी find equivalent resistance between A and C where each resistance R equal to 1 वानो हम okay अब आमी यो circuit डाइग्राम मा एरम दा आमरो A रसी मा आमरे निकालनो परने केशा equivalent resistance okay so यो circuit डाइग्राम मा आमले कुन प्रिंसिपल लावन शकिंचा दा आमरो वेट इस्टन ब्रिंसिपल पनी लावन शकिंचा okay वेट इस्टन ब्रिंसिपल okay अब अब एरत आमरो यो पोईंट शान इयो B रो D मा okay so B रो D मा आमरो क्यो उन्चा दा voltage equal उन्चा okay किना की current एता पनी डिवाइड़बो एता पनी बो एता पनी गवाइड़बो और B मा B रो D मा आमरो क्यो उन्चा दा S मा voltage equal उन्चा यो आमने थापण बसाई voltage at B is equal to voltage at D किना की यो जो वानेको वेट इस्टन ब्रिंस को जस्ताई शानी है इरना सब बै आर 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 शानी सु एत B and D मा आमरो voltage equal उने बहो अब एरत अब बी रो D मा voltage equal चाब वाने आमरो B G रो D E शार्कित मा आमरो current flow होने भाएडा इसमा current जाने भाएडा पने पसे आमरो त्यो रहिस्टेंड लाइपनी हटाऊना शकने भाएउं सो यो शर्किल्ड आमने एचरी पनी रिकंस्टाउट कनना शकीनी बहुँआ अब शपोस देज़ पोईंट A ओकी और S बाट एवटा रहिस्टेंस आर आयो अब यो पोईंट B मा पूगियो ठीक्छा और B बाट पनी ओड़ा अरको रहिस्टेंस आने वो S आरी आनी C पोईंट पनी तो आयो ठेक्छा और आमेले अब बीजको सर्कित में रहांते एवटा रिकंस आयो अन्यग पत्ती R एप्वटा पनी R एता पनी R एता पनी आमार स्कित यो अई चरी ऑलार आयो प्यर यह थक्स्टो आयो और फ। मेंट D आयो ओके यह ऐता पनी औरको रिक्स्टेंस आस तो गव़ शीमा कायो, ओकी? आमरो सर्किट एसरी कस्टर्ट करना मिले ओवब किना कि आमरो बेजीर दीए माधा करेंट गवखो साइना ठेक सा बोल्टेज इक्वेल बॉयका कारान ले अब एसला आमिले कस्टरी पन लेखना मिले वंदा खिरी अब यह आमरो आर सा, यह पनी आर सा, यह पनी आर सा अब आमरे बीजमा की होने भाँ? एव टा R छा आनि माती पत्टी R आर चट भाँ खेंडा की भाँ? यव 2R भाँ, तला पाँ आमरे गाँ भाँ hela में यो पनी आमरो 2R उने भयो, ओके, शो 2R, अब आमेले यो सर्किट मा एड़ दाखेरी, अब की गरना मिलचा, अब आमले यो 2R ला 2R के माँचा प्यारल माँचा, तेला आमले की गरना मिलो, प्यारल सर्किट मा एकको विलाइन ट्रहिस्टे निकालना सकनू परे आमले, ओके न अब तेसला आमले निकाल दाखेरी, यो माथी 2R छा, ओके, यो पॉइंट A भो, यो C भो, अनि बीज मा एड़ आर भो, यो 2R आ 2R काती भोता आमरे प्यारल मा गर दाखेरी, एकको विलाइन काती भो, गर दाखेरी, आमरे यो पनी R होंचा, यो पनी R भो, यो पनी R भो, य माथी 2R भोयो, ठीक्छा, औनि बीज मा कती भो, R पुलस R पुलस R, बीज मा 3R भोयो, 3R, औनि तला पट्टि आमरे पनी कती आरो, फिरी 2R áयो, ने सल्वो करदा दाखेरी रिक्कि भोता हो आमरो, 2R, 2R, 3R आमरो किमा भो प्यारल मा भोयो, प्यारलमा साव वाने आमरे आम 1 by 2 R plus 1 by 2 R plus 1 by, कथी बोई आमरो, 1 by 2, कथी 3 R, ओके, यह सब बई को आवो, आमले LCM लिए दाहेरी, आमरो क्योंचा दा, 1 by R equivalent equal to, आमरो, कथी बोऊता, आमरो, 6 R तलावा, माथी, आमरो, कथी बोनेवो, 8 आवनेवो, ओके, इसारी आमरे कैंशिल गड़ दाहेरी, R equivalent इकल टू कथी बोऊता, आमरो, 3 by 4 R, अनि R वनेवो कथी बोऊता, आमरो, 1 च, 1 ओहम, इकल टू 3 by 4 ओहम आमरो, करेक्ट आणसर हुननेवो, अप्शन C मा एड़ दाहेरी कथी बोऊता, 3 by 4 ओहम, so that is the correct answer okay अब आम एक्वेशन नम्मर 3 शाल्ब गरनेशं यसमा के बनेशा वन्दा करी the external and internal diameter of hollow cylinder are measured to be 4.23 plus minus 0.01 cm and 3.89 plus minus 0.01 cm respectively the thickness of cylinder आमले निकाहन परनेशा okay आमले option देगो सचारोटा okay आब इरत external internal diameter देखो सचा hollow cylinder को आमले शुरुमा यहवता cylinder गरन्नों परयो suppose देजा cylinder okay यसरी आमले की बनायों cylinder बनायों okay आब इसको 20 मा गेशा था आमरो hollow cylinder शारी ठीक्छा आब इरत आब इसको external diameter आमरो की बोयो suppose that is dE okay आणी internal diameter आमरो की बोते internal बनेको बित्रको hollow cylinder को diameter देज आमरो dI होने बो okay so आमले ठीक्निस निकालनको लाइक की गरनो परयो था ठीक्निस बरावर dE minus dI अनी ते लाइपने आमले 2 डिवाइड गरनो परयो ठीक्सा ठीक्निस एसरी आमने बो अब आमले की गरना मिले बोने पसी 4.23 plus minus 0.01 यो minus internal diameter कतीशा आमरो 3.89 plus minus 0.01 ओके यो डिवाइड बाइ 2 गरना मिले अब आमी की गरसम बन्दा खिरे हमले diameter diameter आमले गटावना मिले अब 4.23 minus 3.89 यो अब आमा गटावना मिले अब आमले plus minus 0.01 plus 0.01 अब अब इसमा एरदा आमीले error लाए की गरायाशा आमले list count लाए की गरायाशा एड गरायाशा एड गरायाशा एवटा पुरा के थाभावना परसा बन्दा खिरी कईली पन यो 0.0 आँछा ने यो ता आमरो error हो हो कि एना error लाए कईली पनी आमले minus गरना मिल दाएना ओके शो दुटा लाए की गरना परसा आमले जोडना परसा ओके आब तीमले याँ लेखाता एवटा कुरा के थाभाई राखना बने पसे error never subtracted ओके while adding or subtracting adding or subtracting to quantity ओके दुटा कॉंटिटी लाए आमले add वा subtract गर दाहेरी error are never subtracted ओके they are always added error लाए आमले सदे की गरना परसा जोडना परसा ओके इसमा पनि आमले के गराऊंदा जोडे हम 0.01 एवट्टा चोटी error बोयो फिर अजय औरको पटक measurement आमले internal diameter जोड दाखेरी measure गर दाखेरी तेसमा पनि 0.01 error आए वाने पसे आमले error लाए सदे की गरना परसा जोडना परसा ओके शोड़ना परसा ओके शो यह कथी आथा 0.34 plus minus 0.02 divide by 2 गर दाखेरी कथी आथा 0.17 plus minus 0.01 so this is the correct answer ओके शो आम्रो option नम्म स्री की बोदा आम्रो correct answer होने थीक्षा अब आम equation नम्मर फोर गरने सम इसमा के बनाया सा बन्दा करिद the dimension of angular momentum is option A, B, C, D देको सा अब आरो द अंगुलर momentum बना कियो angular momentum L इकल तो आम्रो के उन्दा R cross vector R cross vector P vector P बना कियो आम्रो linear momentum ओके ठीक सा अब R cross M B ओने बो ठीक सा किने की linear momentum ओने कियो आम्रो M into B velocity ओके यह सरे dimension इड़दा किरी की बोदा आम्रो यह उट्ट M बोयो और R को L बोयो और B ओने L T minus 1 शो overall the dimension की बोदा आम्रो ML square T minus 1 दे इस the correct answer so the option number B is correct अब हामी question number 5 गार ने संगला है रहता यहां के वान आशा the escape velocity on earth for a satellite launched vertically is 11 km per second if the satellite is launched at 45 degree escape velocity will be 11 km per second 22 km per second 33 km per second 44 km per second अब हामने के थापाँ पर्शा बन्दा करी escape velocity को formula के साम्रो 2gm by r ok 2gm by आम्रो की होंचा r होंचा root ok na root 2gm by r होंचा और root 2rg पनी होंचा ok ठीक्छा so आमीले यो formula मा याड़ दाखे एंगल मा डिपेंड गर्याचा था चाही ना so escape velocity doesn't depend on the angle of projection ok योकरा तपायले याद गर्नों पर्शा angle of projection मा डिपेंड गर्देना वने पसी आम्रो जोती अंगल मा फाले पनी escape velocity तेती नहीं रहांचा वन्नाले आम्रो escape velocity from the earth surface को थी होता 11 km per second so आम्रो 11 km per second नहीं उने वो ok question number 6 मा यह रहाथ the magnetic field at the center आमला योटा diagram देखोसा योटा circuit देखोसा आमले center यो O मा center मा अमले क्या मानने लो center O मानने आई तो मयले the center O मा magnetic field due to the current carrying wire कुणी कालना पूर ने सा अब यह रहाथ अब मयले suppose इसमा नाम दियाए त suppose there is A point there is B point this is यो आरको माल C1 आई अनी योट D point and this is E point अब यह रहाथ यो center O मा magnetic field के के ले उनसक्षा योटा यो राड ले उनसक्षा AB राड ले उनसा अई त यो जान्सांत यह राड ले उनसक्षा अरको आरको आरक ले पनी उनसक्षा अरको आमरो D ले पनी magnetic field contribute करना सक्षा O point मा अब यह रहाथ आमरो 8.0 वह रहाए 8.0 वह रहाए 8.0 वह रहाए 8.0 वह रहाए iPhone 1995 X समा सानी आमरो अरक कुन consider 9.0 वह रहाए यह आरक लोए उनसक्षा I you वह रहाए कर दिखम समन्द खर शेंटर मा कथी गर्च थाँछा शेंटर मा बी कथी उन्छा दो यटा सरकल ले करदा हेरी कथी उन्छा मियूनट आइबाई कथी उन्छा 2R होंचा मिंट i by 2R वनेगो कती complete circle ले कती दिनच मिंट i by 2R वनेगो 2pi angle complete circle वनेगो 2pi angle तेले एत्ती करचा अवा आमरो तो yoy complete circle छोईना 90 degree एता पट्टीछा उता पट्टी कती बता आमरो 270 degree 270 वनेगो 3pi by 2O आमरो आमले की निकालनोब परशा वंदाखेरी 3 pi by 2 को r के ले कथी contribute गर्षा तो निकालनो फोर्यो अब है रहता आमरो यह उटा complete circle ले कथी गर्षा mu not i by 2 r यह वहने कथी हो 2 pi angle ले कथी गर्षा एती गर्षा वहने फोसी 1 एती यह दो कथी 1 pi ले एती गर्ने वो अब इन्टु कथी शता आमरो 3 pi by 2 so this is the contribution of the magnetic field at the center due to the arc BCD ते से गर्या आम चांग और को rod पनी सा करें यह rod DE DE rod ले पनी पनी गर्ना हक्सा नी okay न magnetic field at point center 8.0 due to the rod DE ले कर्था हरी कथी होंचा दा अब यह पनी के मासा आमरो axis मासा ठाक की axis मासा यह rod को पनी के चा axis मासा axis मासा वाने बसी आमरो 11 नी कथी कंटिविड गर्षा 0 कंटिविड गर्षा वाने बसी total magnetic field at o total b at o कथी होने बता आमरो b a b ले 0 गर्षा b c d ले चे गर्षा b d ले बन 0 गर्षा वाने बसी तीन टे जोड़ दाखेरी कथी होने बता आमरो 3 mu naught i by 8 r नहीं होने बो ok so this is the correct answer so option number कथी मासा थ option number d is the correct answer होने बो यो question को लागी ok अब question number 7 मा एरत the characteristic of hard axory is low wavelength, low energy, low frequency, long wavelength अब आमले के बुजन पर्षा बंदा खेरी hard axory को क्योंच hard axory को की होन्च hard बने पसी आमरो येशको energy की होने बो आमरो एक दमय high उने बो ok energy एक दमय high उन्च hard axory को अब आमरो energy के माँ depend गर्छा energy frequency माँ depend गर्छा किनकी energy बनाया की आमरो h into f so energy is directly proportional to frequency ok so frequency बनी की होने बो high उने बो hard axory को लागी अनी energy is inversely proportional to the wavelength उन्च ok ठीक्षा अनी inversely proportional to the wavelength lambda ok so आमरो hard axory को लागी होन्च आमरो lambda कम उनू परो ok so ये option माँ एर दाखे रिक्कुन option मिल्यो था आमरो option number A मिल्यो low wavelength ok low energy था उने बोयना low frequency बनी दाइना high frequency उन्च ok ठीक्षा so correct option is option number A that is low wavelength अब question number 8 एर दा which of the following favor the existence of substance in solid state high thermal energy low temperature high temperature weak cohesive force अब आमलिक्के बुजन पर्शा बन्दाखेरी solid state को लागी आमरो favor गरने की होता आमरो एकदमाई high intermolecular force आमरो solid मा की होंच था molecule 20 को force की होंच intermolecular force की होंच एकदमाई high होंच ok intermolecular force high होंच intermolecular force high होनगो क्यो कोई जी force पनी एकदमाई high होनगो कोई जी force बन्दा पनी ok यो पनी की होंच high होंच अब एर दा कोई जीप फोर स aims high में के लागया आमरो की उना पर्यों लोओ टैंपरेशर उना पर्यों OK ici लोओ टैंपरेशर उना पर्यों केने कि टैंपरेशर बढ़्टाये वहने त आम्रो शोलीड स्टेट फ्यावर नहीं गार दैना आम्रो लिक्विड इस्टेट में कंबाट उने वो ओके अनि तेसे गरी आम्रो आई प्रेशर पनी फ्यावर गर्शा फॉर्द शोलीड स्टेट आम्रो अप्शन यह दाखेरी आई थर्म इनर्जी दा उने भाया ना थर्म इनर्जी दा कंबाट उने भाया ना अनि आम्रो लो टेम्प्रेशर क्योता हो यह दा आम्रो शोई इसा आम्रो आप आले कुरा गर्यों आम्रो क्यों चाता शोलीड स्टेट को लागी लो टेम्प्रेशर फ्यावर गर्शा आई तेम्प्रेशर पनी उने भाया ना विक्वे saturation point for a maximum photoelectric current intensity stopping potential frequency wavelength अब आम लिखे बुशन पर्शा बंदाखेरी photoelectric current जानी always depend upon the intensity okay intensity संगा कियों से directly proportional उँचा एत्ती गुरा याद गरनू पर्शा intensity बने काई कियो number of photoelectrons number of photoelectrons emitting per second okay so amro photoelectric current maximum that is saturation current amro kima depend गर्शा the intensity man depend गर्शा okay अब आम equation number 10 मा एरम था what is the percentage of dark matter in the universe अब आम रो dark matter को कथी percent होंचा था nearly 25 पर्शेंचा थी होंचा so correct answer is 25 या एरा था आम रो की के उदर रहिशा था आमरो dark matter is nearly equal to 25 पर्शेंट और 27 पर्शेंट बने आशा है that is nearly equal to 25 पर्शेंट okay और आमरो dark energy कथी से आमरो nearly equal to 68 पर्शेंट okay तो शेकर इविजिवल मैटर कथी से आमरो 5 पर्शेंट मात्र है ओहो यारता कस्तो अचम होई आमरो देखनी कुले आविजिवल मैटर okay दाट इस only 5 पर्शेंट तरह यारता dark energy कथी से 68 पर्शेंट और dark matter कथी से 27 पर्शेंट okay अब यारता question number 11 केस है यारता quark for antineutron udd uud अनि यारता u bar u bar d अन्य सानी अब इसको लागी आमरो की गरनों पर्शेंट अगरी शुरू मैं neutron को quark आमले थाउननों पर्यो okay क्योंनों पर्यो neutron को quark आमले थाउननों पर्यो अब यारता neutron को लागी आमरो quark के combination केस है ता आमरो udd अब यारता udd कीना बहा कीना की neutron मा चार्ज गियो उन्च जीरो उन्च चार्ज जीरो उन्च लागी तो cancel उन्परयो अब यारता अब quark को चार्ज कती उन्च पुलस 2 by 3 की को उन्च अब quark को चार्ज उन्च डाउन को कती उन्च था आमरो minus 1 by 3 शो आमने यूंटी डी जोड़ दाखेरी कती उन्च नेट 0 उन्च अब आमने निकालना पनने केश है एंटी न्यूट्रोन एंटी वने को ठेक काई opposite हो और न्यूट्रोन को था पाई पसी एंटी न्यूट्रोन को था थावे आल जा ठेक के माथी बार लगाए दिने ओके के लाउने माथी बार लगाए दिने ओके शो एंटी न्यूट्रोन को के बता हमरो यूंबार d-bar d-bar शो चरेक्च आंसर is option number d ठेक्च या बुजी राज़ भने आई न अब वाइट नम्मर टू बेल आई ता अब वाइट नम्मर टू बेल मा के वन आशा पड़ा था इसमा के वन आशा बंदा करी आव वाइड आव 50 cm लॉंक योटा वाइड चा वाइड चा वन एमेम स्क्वाइड इन क्रॉस्च्छन एरिया कैरीज अ करेंट अप्वर एम्पिर अब योटा वाइड देखोशा आई त्यो वाइड को आमले एरिया पनी देखोशा आणि तेसको लेंथ पनी देखोशा अब आमले थासा कुने योटा वाइड को लेंथ पनी देखोशा अरिया पनी देखोशा वने आमले रहिस्टेंड निकालना शाकिनचा शो रहिस्टें इकल्ट की होता आमरो रो L अपन A L वाने को लेंद ए वाने को एरिया अब आमलाई OMS लवाबाट अपन के थासा आमलाई के थासा वनाग बन दाखेरी B इकल्टो IR पन थासा इस बट अब दाखेरी R की बोता आमरो R इकल्टो B by I पनी थाब होया आमलाई R को ठम आमले B by I पनी राखने मिलेओ इकल्टो Rो L अपन A आमिले B रा आई को बहलू राख दाखेरी कती बोता B वाने को 2 बोल्ट I वाने कती सा 4 A आनि रो इन्टो लेंध कती सामरे 50 सेंटिमेटर 50 सेंटिमेटर मा लाख दाखेरी 50 by 100 गरनो परेओ ठेक्छा? त्यों के मा गवाता? 50 सेंटिमेटर मेटर मा गवाता आनि अपन एरिया एरिया कती सामरो एरिया 1 mm स्क्वार 1 mm स्क्वार लें आमिले मेटर स्क्वार मा लाख दाखेरी कती बोता इन्टो 10 to the power माइनस 6 गरनो परेओ मेटर स्क्वार मा ठेक्छा? अब आमिले एले स्वार लाख दाखेरी की बोता आम्रो 2 लो 2 रो 4 काटियो 2 अनि 51 52 जाव अनि 2 2 भेरी काटियो देरफोर रो इकल डू कती आदा आम्रो 1 इन्टो 10 to the power माइनस 6 ओहम मीटर उनेवो अब आम्रो इन्टो 10 to the power माइनस 6 ओहम मीटर अब आंसर अप्शन नम्र D उनेवो अब ग्वेशन नम्र 13 एरत ना नि भाव वरू इसमा क्ये वान आसा इफ E denote electric field present between the two plate of a capacitor having length D area A then energy stored in the capacitor is अब अब आदा आम्रो energy निकालना पौर सा option number A देको सा B पन देको सा C पन देको सा D पन देको सा अब आम्रो अब आदा आम्रो क्ये देको सा two plate देको सा capacitor को इसमा electric field कादी सा आम्रो E ठेक सा रव आम्रो area plate कादी सा A छा distance कादी सा आम्रो D छा अब आम्रो energy निकालना पौरा आम्रो क्ये चा फर्मुला तो सब बेले थाने वाला 1 by 2 C B square आब 1 by 2 C वन्या क्यों आम्रो capacitor को capacitance आम्रो capacitance को formula की उन्चा आम्रो epsilon not A by D उन्चा ओकि ना हो आवा तेसे गरे आम्रो B वन्या पन्या थासा ओकि ना electric field वन्या क्यों आम्रो B by क्यों वता B by D हो ओकि B वन्या क्यों वता आम्रो ED भाः ठीक्षा शो आम्रो यो बैदो राखना मिलने भाँ अब आम्रो C को ठाव मात C को बैदो राख देम था epsilon not A by D अनि B को ठाव म्रो आम्रो की राखना मिलो ED राखना मिलो ED को square करना मिलो ठीक्षा आब एर दा 1 by 2 epsilon not A by D into electric field को square आनि A D अके शो देज़ दा final answer अब अप्षन नम्र कती माशाई रहता Option नम्र B माशाई ता शो correct answer will be Option नम्र B ठीक्षा बुजी राखनी आई न बुजनो परसाई इस तो करारो एकदमे इम्पोर्टेंट चा अब नेक्स टाइम बने इक्षन आउदेना बने मिल देना इस तेपन आउनो शक्सा तो आप आले से पास्टेर कोईशन एकदमे शो बने बरसाई अब एरता इक्षन नम्र आमी फोट्टीन गरने साओब The coefficient of viscosity for hot air is अब hot air को viscosity coefficient of viscosity कोती उन्चा वनेह Greater than the coefficient of viscosity for cold air Smaller than Same as the coefficient of viscosity of cold air Increase or decrease depending on the external pressure बनेहाश अब एरता आमली एसमा की लाउन परसा concept बन्दाखेरी आमले liquid रहट एर को coefficient of viscosity फराग बरसाई temperature अनुशार अब आमी liquid को कुड़ा गराम्द liquid को कुड़ा गर्दाखेरी आमरो एरत liquid को कुड़ा गर्दाखेरी coefficient of viscosity इट्टा L अनुशार इट्टा L inversely proportional to temperature उँचार temperature आमले बड़ाव वाने बिश्कोशित व लिक्विड की उँचाद आमरो गड़्चा ठीक्चा तरा आमीले hot air air ग्यांसको कुड़ा गर्दाखेरी air और ग्यांसको कुड़ा गर्दाखेरी आमरो कॉपिशेंद विश्कोशित इट्टा आमरो A और G वानांदए इट्टा G आमरो की होंने बदा डायक्टे प्रूपोचनटो temperature आमरो प्रूपोचनला सरी आमरी जथी टेंपरेशर बड़ाव वाने आमरो ग्यांसर को मोलीक्यूल को की होंचा बन्ने इनर्जी बन्ने अर्व एकदमे ठोकी ने वह दे गुंस इन्द्रेंडम मोशन एंडे कोलाइड विद इच अधर कोलाइड बढ़ेवसी कि उन्छा तया फ्रिक्षान आउसा बिष्कुषिटि बन्ने वो ठीक्षा तर लिक्विड माय कि उन्छा लिक्विड माता आम टेम्लिसर बडाई मुझाया वने मॉलिक्वी तरो टाक्टाडा जाने वो टाक्टाडागा वने, फ्रिक्चिन कम वने वो, ओके ना ओके ना फ्रिक्चिन कम वाव जी के वह उन्छा आम्रो पिश्कुसिति गटने वो, ठीक्छा सो इसमा होट एर को लाई की होंचा था आम रो is greater than the coefficient of viscosity for cold air so the correct answer की होने भो था आम रो option number A होने भो, ठीक्सा अब आम equation number 15 मा एरमत two blocks each of mass M are resting on a frictionless भने आसे यो यादगर, frictionless inclined plane as shown in the figure then the block A moves down the plane, block B moves down the plane both the blocks remain at rest, both the blocks move down the plane अवे रता, आमला योटा याँ diagram देको साई इसमा आमर दुईटा mass अरूशा, M mass गरेको दुईटा block अरूशा, ओकी रद दुईटा को angle of inclination के साँ, आमर फरक्सा योटा 60 degree सा, और को कदी सा, 45 सा अवा आमले, इन्हेरको mass, इन्हेरको weight कता हुँँजा, आमरो इन्हेरको weight, तला फट्टी हुँँजा, downward Mg तला उने भो, ठीक्सा अनि, block B को लागी बने, इसको weight कता हुँँजा तला हुँजे Mg, ओकी अब यो Mg दुईटा को weight लाए मईले, क्ये गरे? रिजॉल्व गरे, दुईटा component मा हुँजे, डिवाइड गरे, अब येरो ता, block A को लागी, block A मा आमले, Mg को component आमले, एड़ दाखेरी, एता फट्टी कती बोदा, आमरो, एता फट्टी Mg sin कती डिगरी सा, 60 डिगरी हुँँजे, ओके, एता फट्टी आमले, कती 60 डिगरी हुँँए, ओके, ये एंगल पनी कती हुँँच, 60 डिगरी नहीं हुँँच, ठीक्छा, अब आमले, block B को लागी एरियों मने, एड़को पनी, component Mg तलब आए, ठीक्छा, आनी, दुटा component मा हुँँदे, ठीक्छा, अनी, 45 डिगरी ये पनी कती हुँँच, आमरो, 45 डिगरी नहीं हुँच, अनी, एता पट्टी कती की बहता, आमरो, Mg Cos 45 डिगरी, अनी, डानवर्ड कती बहें, एता पट्टी, Mg sin 45 डिगरी, अब, ये Cos वाला component की हुँँच, आमरो, कैंसिल हुँच, किनकी, आमरो, ये रियक्छन चान, ये आर, येले की गरदींच, कैंसि 20 डिगरी स, ओके, शो, this must be, more than the Mg sin 45 डिगरी, ठीक्छा, थे वाला, आमरो, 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 ए बलोक की बहें च द, ए ब्लोक को component, downward component की वो, is greater than the downward component of the block B शो आमर ब्लोक A कता जान्चा, the block A will go downward, okay आमर ब्लोक A तला जाने वो, और ब्लोक B आमर माथी जाने वो, okay ठेक्सा, शो इसमा, correct option की वो, आमर दा ब्लोक A moves down the plane, okay option नमर A is correct अवा question नमर 16 मा एरत, the red color of sky during sunrise and sunset is due to dispersion of light, scattering of light, refraction, diffraction अवा एर क्योंच लवनत तिमी एर क्योंच मन्दाखिरी, आमर सुन्राइज र संसेट मा क्योंच आमरो, आमरो सुर्य एक्दमें ताडा होंच क्योंच, सुर्य एक्दमें ताडा होंच अवा टाडा बाटा, टाडा बाटा रे वर आउंदाखिरी, बाटो मात आमरे एक्दमोस्पेर च, एक्दमोस्पेर लेके गर देंच, स्केटरिंग गर देंच, अब हामी सम्मा पुग्णा को लागीता, त्यों रे की उनन पोरे, इस्केटर उनन भायन बनना ले, त्यों सहें हामी सम्मा पुग्णू पोरे, अब हामले, योटा रेलिक साइन्टिस लेकी वन्नू भाचा वाने पसी, रेलिक लेकी वन्नू भाचा वने, पसी, अमाउंट अब स्केटरिंग, रेलिक ला लेकी वन्नू भाचा वन्नू भाचा वने, अमाउंट अब स्केटरिंग अफ लाइट, अमाउंट अब स्केटरिंग अफ लाइट, अफ लाइट एज इन्वसली प्रोपोर्शनल टु वन by lambda to the power 4 बनना ले जसको wavelength कम उँचा त्यो body scattering उने रहिछा रो जसको wavelength बड़ी उँचा scattering कम उँचा अब आमेले आमरो sun sun को radiation मा 7 उटा color उँचा ठीक्छा 7 उटा color मद्दे सब बड़ी wavelength कसको उँचा दा wavelength red को उँचा ठीक्छा रो सब बन्दा कम कसको उँचा आमरो violet को उँचा ठीक्छा त्यो 7 color मद्दे सब बन्दा कम उँचा violet को उँचा आमेले आरेम बने सब बन्दा बड़ी scatter को उँचा आमरो violet उँचा रो सब बन्दा कम को उँचा आमरो red उँचा किने कि red को वेड़ेंत body चा, scattering कम हुने भो, so red scatter की हुँचा दा, कम हुँचा, ओके, थीक्छा, scattering की हुँचा दा, आमरो, red को, कम हुँचा, वने पसी, आमी सम्मा, पुग्णे radiation कुन हुने भो, आमरो, red light हुने भो, so, sunrise or sunset मा, आमरो, red color is predominant, इन्दे sky, ते वरा, sunrise or sunset मा, शुर्यगो कलर के देखिएंच दा इसकाईगो कलर इसकाईगो कलर के देखिएंच रातो देखिएंच ओके due to less scattering of the red wavelength ओके यसको correct answer के आउज़ दा आमरो scattering of light अब question number 17 में एरद acceleration due to gravity at earth surface is g at what height from earth surface g is reduced to g by 4 r by 4 4 r 2 r आब एरद यसको लागी योटा छोटो फर्मूलापो नी बनाको शा त्यो फर्मूलापो नो मती ओईल लेक शाई ता so height equal to root n minus 1 into r so यो n बनाया क्यों आमरो n बने का आमरो यो 4 उन्चाई g by n आमले एरणो पर्शा so g by 4 देखिए यो condition में की बोता आमरो n equal to 4 बनाया so h equal to root 4 minus 1 into r गर्द आखेरी कतिवा आमरो equal to r so यसको correct answer क्यों ने भो e number r अई नामा एसरी गर दी नामा और कही तरीकारे गर्शु वन्दा पन्न पनी मिल्यो त्यसको लागी तावाल की गर्ना परे g dash equal to g m upon r plus h को all square गर्ना परे so g dash equal to g m into r square गर्द दे माथी ताला पनी मिल्यों r square गर्द दे अनि r plus h को all square so g dash equal to अब यह गर्द यह g m by r square वनाया क्यों आमरो g r square upon r plus h को all square ओके ठेक्चा अब आमला question मा की देखो सा g dash वने को g by 4 देखो सा equal to g r square upon r plus h को all square g z के बो काटियो है अनि ते से गरी अब आमले हेरों ता अब की बोओ आमरो 1 by 4 equal to r by r plus h को square बोओ so यह गर्द आखेरी कती बोओ ता 1 by 2 equal to r upon r plus h so यह साल बो गर्द आखेरी r plus h equal to 2 r therefore h equal to कती बोओ आमरो r यह साल बनी गर्ण मिल्यो है अब जा सरी ता बाईला शाजीलो लाक्षा ते सरी नहीं गर्ण वाला so यह स्कू करेक्ट आंसर के बोदा आमरो option नमर e okay अब question नमर 18 में रद the potential barrier in PN diode is due to diffusion of charge carrier drift of electron, drift of holes forbidden bend अब आमरो यह रद so यह आमरो 20 में क्योंचा था आमरो potential barrier okay यह को अरको नाम कियो depletion layer okay क्योंचा आमरो depletion layer S में क्योंचा था आमरो non-mobile और immobile बनी वन्ना मिल्यो है immobile hands अब आमरो के थावन परसा मन दाखेरी आमरो P ती रे क्योंचा there is majority of holes holes बनेगा आमरो positive charge करूँ मा लिन शक्क्यो okay अनि N ती रे क्योंचा आमरो majority of electron अरूँचा अब electron N region बाट आमरो electron क्योंचा था diffuse उने बोई तापटी P region ती रे diffuse बहरे क्योंचा था the positive charge of holes is cancelled by the electron त्यो बहरे का खारणले यह उटा region बनने बो so potential barrier की न भाता आमरो due to the diffusion of charge carrier electron बोई सको diffusion ले गरदाखे था आमरो की बन्यो potential barrier फ्रम बाट okay okay त्रा drift of electron अप्शन नमर बी मा drift of electron ता केले गरदाऊं था जब electric field आमरे अपलाई करें चा यह PN diode मा electric field अपलाई करें पसी बल्ला त्या की उन्छ mobility of charge उन्छ त्या वनर कामरो drift of electron त्रा electric field अपलाई नगरी का नई त्याँ diffusion बाई राचा higher concentration बाट lower concentration मा charge की बाई राह diffuse बाई राचा होने से that is a that create the potential barrier okay so यह मा diffusion of charge carrier ले करदा ही की बन्सामरो potential barrier is formed okay question number 19 मा एरदा in a glass having liquid whose cohesive force is more than the adhesive force the meniscus formed is concave convex plane oval अब यह राथ आमरो cohesive force की चाथा होईले more than the adhesive force अब यह राथ यह condition मा की उन्छा आमरो cohesive force बाड़े हो बाणे पसी आमरो की उन्छा molecule base को force बाड़े रा molecular रो नाजी गाउँछा बाने पसी तीने अड़े इस्तो मिनिसकस बनावने बाड़े ठीक चाथ so this is liquid इस्तो मिनिसकस बनेगो कुणो आमरो यह बनेगो convex मिनिसकस इस्तो करेक्ट आंसर की उन्छा आमरो आवसर नमर B रा इस्तो मिनिसकस आमरो mercury ले बनावा साई mercury from this मिनिसकस यह माँ एंगल कियो होनेवाद अगल आपकक्ट अप्ट्यूस उन्छाई यहा हैरत एंगल कतिवो 90 डिगरी वान्दा बाडयो शवा एंगल कतिवो नेवाद अप्ट्यूस अगल यह पनितपाला शोधी राको ओंछ अप्ट्यूस अगल फोंछाई अब क्वेशन नम्मा 20 मा एरत proton is 1836 times heavier than electron if the proton is accelerated through one bolt then kinetic energy is अब आमले की बुशन पर्शा वन दाखेरी कुन एक यवटा particular voltage एपलाई गरेर आमले kinetic energy आमले charge लाई आमले kinetic energy मा लेयों वने वसी आमले क्यों होंजा तेशो kinetic energy कती होंजा था आमरो क्यों भी होंजाई अब एरत आमरो kinetic energy सानी it does not depend on the mass आब mass माँट डिपेंड गरे न charge माथरी डिपेंड गरे होंजा आमरो proton र इलेक्टोन को charge की होंजा same होंजा in magnitude magnitude मा की होंजा आमरो same होंजा वने पसी आमरो kinetic energy पनी की होंजा वो दोईटे को लागे same होंजाई वो पन्नाले कती होंजाई वो था 1E भी नहीं होंजाई वो option number B होंजाई वो correct answer अब question number 21 मा होंजाई रहता a thread subtended between two end as harmonic in the ratio a thread suspended between two end दोईटा इंड मा thread ला suspend गराएशा harmonic R in the ratio आमले harmonic को लागे आमले thread मा क्योंजाई रहता suppose मारे this is a condition first condition येश मा आमरो इस्तो बन्याई दाये loop आमले येश मा first harmonic हेरियों first harmonic को खुरा गरियों ok ते से गरी औरको आर्मोनिक पनी बन्याई suppose this is second harmonic ok येश मा क्योंजा आमरो second harmonic अब आमरो third harmonic मा क्योंजा ते लेन्थ बिद्रकियों आमरो तीन्टा लूपरू बन्याई बन्याई ok येश रही आमरो तीन्टा लूपरू बन्याई बन्याई so this is third harmonic ok आमले रेशियों येश माने आर्मोनिक बन्याई फिर कुई चिता अन्य f1 is to f2 is to f3 खरेव माने आमरो क्योंजा बिद्र कियोंजा b by lambda 1 is to b by lambda 2 is to b by lambda 3 b b सब मा सेम होंजा काटियोंगा अब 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 अरतर शुरुको कंडिशनमा lambda 1 काती हुँझा आमरो suppose इसको ये आमरो thread को length काती से l चावाने पसि येs मा क्योब ये l इकल्ट आमरो वार्वा ह smartest लिक्ड जो िलेंथ 10 गोथी गोथा है लि거 logic नए itenया अबला थीन्य लेंथ बिंटर लूब बनेश है यहीकलT 3 लेंडा 3-205 अम्रो 200 1 2 तो 2L is 2, lambda 2 काती साम्दों, lambda 2 वनेगा हम्दों, 1 by L नायँ बहँ हो, ok इस्तों, lambda 3 काती साम्दों, 1 by lambda 3 काती साम्दों, 2L by 3 वनेगा, 3 माथी काई, ok यह लेंथ लेंथ काटियों, काती बहँए, 1 by 2 is 2, 1 by 1 is 2, 3 by 2 सो आमेले यह ratio मा 2 ले इंटो गढ़ दियो माने की बाता हम रो 1 is to 2 is to 3 उने बो 2 ले multiply गढ़ दाखे ले आमेले 2 ले multiply गढ़ दाखे ले यह ratio मा सब बाई ratio मा की बाने था हम रो 1 is to 2 is to 3 सो यह सो correct answer की बाता हम रो Option number A अब एर दा Question number 22 मा एर दा N number of capacitor were connected in series first then in parallel the ratio of maximum to the minimum capacitance आव एर दा इसमा की थापाँ परसम हों दाखेर आमरो capacitance आमरो capacitor और लाई series मा connect करदाखेर की उन्चा आमरो series मा की उन्चा 1 by Cs equal to 1 by C1 plus 1 by C2 plus dot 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 1 by Cn वो ओके सो आमरो series मा की उन्चा आमरो the equivalent capacitance is lower than the minimum capacitance ओके सो यो कंडिशन मा आमरो maximum आउनो सक्दने minimum आउनो सक्दने तेसे गरे आमरो parallel मा जोड़े माने की होंच 1 by C1 plus C2 plus dot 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 plus Cn सो यो कंडिशन मा आमरो की होंच maximum होंच आमरो maximum capacitance बंदा पनी अजे माती आउच equivalent capacitance ओके सो आमले अवा C maximum by C minimum गर दाखे दी आमरो की बहता आमरो maximum आमरो की बहता इसमा सबब़े क्यापाशिटेन सेम सा वने पसे आमरो N C पन राकना मिल्यो ओके ठीक्सा येवाने को C P by आमरो C S बनना मिल्यो सो N C अपन सबब़े क्यापाशिटेन सेम सा वने आमरो की आऊँच C by N आऊँच equivalent capacitance ओके सो C by N गर न मिल्यो C C आमरो काटना मिल्यो N square आयो ओके सो इसमा maximum capacitance आमरो प्यारल मा होंच अपन minimum capacitance आमरो की मा होंच शेरीज मा होंच जो दो इते को ratio काटना मिल्यो काटना मिल्यो N square is the correct answer ओके अब क्वेशन आमरो 23 मा होंच 8300 Kelvin 8300 Kelvin radiated energy is proportional to के वनच option नमर A, B, C, D के वनचला वनच आमरो radiated energy वनच आमले कुन ला लावनो Stephen's law आके Stephen's law Stephen's law लावले के वनच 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 करे radiated energy P is directly proportionate to temperature to the power 4 ठीक सा अब यो लावाट आमले के थावड़ा temperature के मा होनच पर Kelvin मा होनच पर शो यो condition मा 300 to the power 4 is the correct answer अब के यो correct answer is option नमर A अब question नमर 24 मा है रहत इंटेंसिटी लेबल ड्यू तो वेब्स आफ सेम फिरिक्वेंशी इन गिवन मेडियम आर वन बेल और फैफ बेल रेशियो अप्टिट्यूड इज अपसा नमा ए बीशी डी के उन्चला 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 इसमा अमलिकुन फर्मुला लाउनो पर्शम उन्दा खेरी L2-L1 वनिको आमरो इंटेंसिटी लेबल और लाउडनेश उके एक्वल टू आमरो लाउनो चाउन्चा उन्चाई की निकी इसमा बेल देखोचान तर डेशिबेल चाउ वनिपस यहां 10 पन राखने मिल चाउ अगाडी लगको अगाडी तर बेल मा देखोचा वनिपस आमरो 10 आई टू अब एर दा इंटेंसिटी इस डारेकली प्रोपोर्शनल टू दा अएंप्लिट्यूड को स्क्क्वार यहां था वहाँ था शा बनेपस यहां आमले ए टू स्क्वार अपन ए वन स्क्वार बने गरना मिल यहां ठीक्छा शो फोर इक्कल टू लॉग टू बाइर ल A1 बाइ A2 काती बादा अम्रो 1 इस टू 10 तो दी पावर 2 ओके शो करेक्ट आंसर अम्रो कुण बो अप्सन नम्र D ओके अब आमिले क्वेशन नम्र 25 मा अरियम बने रत क्या बने आशा एट वाट इस पीड शुद आप साउंड मूब शो देट अपरेंट फिर्कुइंशी हाट बाइ अब्सर्बर इस आप द ओर्जिनल फिर्कुइंशी ओके यह पेलोशित आप साउंड इस भी शो प्रक्रेक्ट आप साउंड आम रो A, B, C, D आप्षन देखो शा तेशको रागे आमले अब शाल्ब गर्नो पडशा तो आव अब शोपोज दिस आवजरबर इस आवजरबर सा अणि यह पट्ट आम रो क्योशा आप साउंड आव अब आमले शुरु माता के सथ आमरे apparent frequency heard by observer is half the original frequency अब original frequency को पनी हाप बाइरा सा वनेपपची आमरे source of sound should be moving away from the observer किना की जब source of sound move away from the observer तो बहला आमरे की होंचा? frequency की होंचा? काट साई तर तुआर दा observer आमदा खेरी की होंचा? frequency बाट सा एसमा हाप बाइरा सा वनेपची पकई-पकई नी source of sound की बाइरा वाला it is moving away from the observer so this is the direction of the source of sound and this is the observer अब इसको लागे हमनी की गरनो पर्शा बंदा खेरी अब इवाट आम सांगा के सा frequency dash apparent frequency equal to के साद आमरो b plus minus b b plus minus b o upon b plus minus b s into real frequency अब आमी एरम्त s मा केचा observer केचा आमरो observer के velocity केचा 0 सा b o आमने 0 राखना मिल्यो so b plus 0 राखना मिल्यो आनि velocity of sound source of sound कता गव कोशा आमरो अब आप्जर्वर आव एरा ता आमरो योजाई आमरो क्यो velocity of source एता पट्टी velocity of sound b हुने भो ठीक्छा velocity of source आमरो velocity of sound आप्जर्वर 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 आमरो 8 गर्ना मिल्यो so plus आमरो velocity of source गर्ना मिल्यो into f ok अब आमरो apparent frequency कती वने आशा half of the original frequency f by 2 गर्ना मिल्यो ठीक्छा f f आमरो काटना मिल्यो ok so 1 by 2 equal to b upon b plus b s गर्ना मिल्यो ok so b plus b s equal to 2 b therefore velocity of source equal to b ok so the correct answer is option number a ok ठीक्षा बुझे उनी आई न so thank you everyone आजा आमिले part 1 गर्यों और part 2 को लागी तपाई ले के दिन पर्तिक्षा गर्ना समा पक्कई पनी तपाई लागी part 2 पन ले रावने शूं आजा को लागी एती नै thanks for watching keep on struggling keep on shining bye bye everyone